नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल एंड आदाब। मैं हूं आपका दोस्त Raja Awasthi और आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कुछ सवालात थे कि गिम्बल हम किस तरीके से यूज़ करते हैं, गिम्बल के शॉट्स कैसे लेते हैं, तो आज का ये वीडियो इसी के ऊपर है। आज मैं आपको बताऊंगा कि काइंड्स ऑफ शॉट्स, गिम्बल से आप किस किस तरीके के शॉट ले सकते हैं, आपको गिम्बल कैसे यूज़ करना चाहिए। एंड ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन पे जाके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब दूसरी बात, अगर आपने पहले से हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो पर भी आप एक बार फिर से जाके बेल आइकॉन पे जाके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि उनके पास हमारे नोटिफिकेशंस नहीं जा रहे हैं। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सो, दोस्तों, आज हम आपको पहला जो शॉट दिखाने वाले हैं उसके लिए हेमंत जी हमको डेमोन्स्ट्रेट करेंगे। और यहाँ पे जो कैमरा मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है सोनी का A seven S three. Lens जो मैं यूज़ कर रहा हूँ है twenty four M M G master का लेंस है। आप कोई भी दूसरा लेंस लगा सकते हैं जो भी आपके पास हो। गिम्बल जो है वो है मेरे पास मोजा एयर क्रॉस टू। और यहाँ पे जो मैं मोड यूज़ कर रहा हूँ, मोड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है पैन फॉलो मोड। देखिए इस तरीके से ये पैन फॉलो मोड है। मैं कैमरे को जिस जैसा भी रखना चाहूँ, जिस तरफ मूव करूँगा ये उस तरफ से मूव होगा। तो यहाँ पे सिंपल सा, अगर आपको जब शॉट लेना तो आपको हमेशा सबसे पहले ना फ्रंट वाला शॉट लेना सीखना चाहिए, यानी कि हेमंत भाई यहाँ से आएंगे और मैं उनको जस्ट फॉलो करते हुए आऊँगा। तो यहाँ से देखिए मैं उनके पास जा रहा हूँ इस तरीके से, और सिंपल वे पे आपको क्या करना है, इस तरीके से चलना है। और चलने के बाद आपको हेमंत भाई ऐसे चलते हुए आएंगे और मैं जस्ट उनको इस तरीके से फॉलो करता हुआ आऊँगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपना पहला शॉट ले रहा हूँ और शॉट लेने के सिंपली यहाँ से हेमंत भाई आपको सिंपल सा चलते हुए आना है। रेडी? चलिए आइए। इस तरीके से आप शॉट ले सकते हैं। जब भी, भी आपको इस तरीके से शॉट लेना तो याद रखना है कि आपका जो पैर है, पैर की ये जो बैलेंसिंग है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मेरा पैर है, अगर मैं इस तरीके से स्ट्रेट आऊँगा, इस तरीके से स्ट्रेट आता हूँ तो मेरा जो गिम्बल है वो जर्क करेगा। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा अपने पैर को ऐसा बैंड करके इस तरीके से अगर चलता हूँ, यानी कि मैं इस तरीके से चलूँगा तो कभी भी जो जर्क का प्रॉब्लम है वो नहीं आएगा। बहुत लोग ये सोचते हैं कि जब हम गिम्बल लगाते हैं या गिम्बल यूज़ करते हैं तो बस सिंपली हमको चलना है, बट ऐसा है नहीं। जब भी आप गिम्बल लगाते हैं तब आपको बहुत संभल के चलना होता है, यानी कि आप एकदम, अगर आपको दौड़ना भी है तो भी आपकी जो नी है वो बेंड होनी चाहिए, ठीक है। एंड यहाँ पे इस तरीके से आप एक, एक, एक शॉट फेस का ले सकते हैं। सेकंड शॉट आप ले सकते हैं साइड एंगल का। तो मैं साइड एंगल का शॉट लेने की कोशिश करता हूँ, एक बार फिर चलिए फिर से। तो यहाँ से साइड एंगल का शॉट अगर आप लेते हैं तब आपको मेंटेन करके चलना है इस तरीके से, बस यहीं से लेते हैं।
तो यहाँ से मैं क्या कोशिश करता हूँ कि अब मैं थोड़ा सा टिल्ट शॉट लूँगा। टिल्ट अगर मैं ऐसा ऐसा स्ट्रेट शॉट तो ले सकता हूँ, लेकिन मैं टिल्ट शॉट लूँगा। तो टिल्ट शॉट लेने के लिए मुझे क्या करना है, इस तरीके से गिम्बल को मैं सेट करता हूँ। यहाँ से इसको दबा के मैं इस तरीके से इसे नीचे ले लेता हूँ और इसे इस तरीके से ऊपर कर लेता हूँ। एंड यहाँ से सिंपली मैं रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे केबल लगाया हुआ नहीं है, अगर मैं केबल लगाता तो यहाँ से भी रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता था। रेडी है? चलिए एक बार यहाँ पर भी आपको ध्यान देना है कि आपको जब इस तरीके से शॉट लेना है तो आपको आपका नी बैंड होना चाहिए और इस तरीके से आप बेहतरीन शॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा शॉट नंबर टू। आप जब भी इस तरीके से शूट करें तो आपको ये ध्यान देना है कि आप इस तरीके से क्रिएटिवली शॉट ले सकते हैं। दोस्तों अब शॉट नंबर थ्री जो है वो हम थोड़ा और लो एंगल शॉट लेंगे। तो लो एंगल शॉट लेने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा शॉट है। जैसे फ्रंट से हमने पहले एक आई लेवल का शॉट लिया, इसके बाद हमने साइड से लिया। थर्ड शॉट मैं ले रहा हूँ जिसको मैं लो एंगल से लूँगा। लो एंगल से शॉट काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और जब आप लो एंगल से शॉट लेते हैं तो याद रखें कि आप कोशिश करें कि ऊपर का जो हेड स्पेस होगा वो आप ज़्यादा दें, क्योंकि उससे आपके शॉट में काफ़ी अच्छा फील दिखेगा, प्लस आपका जो व्यू है वो बहुत अच्छा दिखेगा। इस तरीके के शॉट स्पेशली जब आप प्री वेडिंग शूट में जाते हैं तो व्यू एंड लोकेशन दिखाने के लिए बहुत काम आता है। तो आइए मैं एक बार वो शॉट भी आपको लेके दिखाता हूँ। आइए हेमंत भाई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि हमारा ये सिंपल सा लोकेशन है, <laughs> ये कोई बहुत बहुत हाई फाई लोकेशन नहीं है, ठीक है। स्टूडियो, हमारा जो स्टूडियो है इसके जस्ट पीछे का ये लोकेशन है। लेकिन यहाँ पे ये जो ट्री है ये काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे मैं अगर थोड़ा सा लो एंगल शॉट लेना चाहूँगा तो मुझे कुछ भी नहीं करना है, सिंपली यहाँ पे प्रेस करके अपने कैमरे को इस तरीके से नीचे कर लेना है, या फिर मैं यहाँ पे टिल्ट को ऑफ कर सकता हूँ। मैंने यहाँ पे टिल्ट को लॉक कर दिया, तो जैसे ही मैं टिल्ट को लॉक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी ये मेरा कैमरा बिना किसी चीज़ के अगर मैं लॉक करता हूँ तो ये ऐसा हो जाएगा। एंड इसके बाद सिंपली मुझे क्या करना है, थोड़ा सा इसे ऊपर कर लेना है इस तरीके से, और यहाँ से आ, इसका जो स्क्रीन है, अगर आपके पास इस तरीके का स्क्रीन है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो फिर <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से मैंने स्क्रीन को ऊपर कर लिया और अभी एक बार हम प्ले कर लेते हैं यहाँ से। तो यहाँ से मैं फ्रेमिंग सेट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये मैंने फ्रेमिंग नीचे कर ली और यहाँ से इसे ऊपर कर लिया इस तरीके से। तो इस तरीके से अगर आप शॉट लेते हैं तो ये भी काफ़ी ड्रामेटिक लगता है। ऊपर का हेड स्पेस मैंने ज़्यादा छोड़ा हुआ है और नीचे जो है वो मैंने नहीं ले रहा हूँ। ठीक है हेमंत भाई आइए। तो इस तरीके से आपको शॉट लेना है। ये देखिए ये शॉट भी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाई देता है। तो जब भी आप गिम्बल्स के साथ शॉट लें तो अलग अलग शॉट्स में आपको इस तरीके से शॉट्स बनाने चाहिए। ये था हमारा गिम्बल का मूव।
तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब दोस्तों जब भी आप शूट करें तब आपको फ्रंट का आपने किया, साइड का किया, आपने लो एंगल शॉट लिया, अब आपको कुछ शॉट लेने चाहिए जो बैक से भी हों। सो, दोस्तों गिम्बल का नेक्स्ट शॉट हम यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं, जिसमें हम आपको बैक से शूट करके दिखाएंगे। याद रखें जब भी आप गिम्बल के शॉट लें तो कोशिश करें कि आपका जो कैमरा हो, जब भी आप रनिंग शॉट लें तो कोशिश करें कि आपका जो कैमरा हो उसमें जो लेंस लगा हो वो वाइड एंगल होना चाहिए, और साथ ही साथ आपके पास एलिमेंट्स होने चाहिए। आप इस तरीके का लोकेशन ढूंढें जहाँ पे आप जब शूट करें तो प्रॉपर वे पे उसका जो मूविंग है वो दिखाई दे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ये जो लोकेशन इसलिए चुना हुआ है क्योंकि इसके दोनों साइड दीवार है और वाइड एंगल लेंस में जब ये भाई चलेंगे तो ये दीवार के साथ मूवमेंट दिखाई देगा। तो जब भी आप शूट करें, कई लोग क्या करते हैं और लोकेशन पे जाते हैं और वहाँ पे एकदम ब्लैंक लोकेशन पे शूट करते हैं तो रनिंग शॉट दिखता ही नहीं है। जबकि अगर आपका फोरग्राउंड और बैकग्राउंड स्ट्रांग होगा या साइड में कुछ ऐसी जगह होगी जहाँ पे वो चीज़ें मूविंग दिखाई देगी, तभी आपका जो वीडियो है वो काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव दिखाई देगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे ठीक उसी तरीके का लोकेशन हमने चूज़ किया हुआ है। तो जब भी आप प्री वेडिंग में जाएँ, वेडिंग में जाएँ, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। अब आप यहाँ पे देखें, मैं सिंपल सा शॉट लेता हूँ। अगेन जो मेरा टेक्निक है वो कुछ इस तरीके का रहेगा कि मैं अपनी नी बैंड करूँगा कुछ इस तरीके से। ये मैंने नी बैंड की, यहाँ पे मैंने अपना फोकस मेंटेन किया, अपना फ्रेमिंग मेंटेन किया और यहाँ से रिकॉर्डिंग ऑन करके सिंपल वे पे आप इस तरीके से जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे से आपका जो शॉट है वो बन करके आता है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो दोस्तों ये था हमारा बैक से आप किस तरीके से लेते हैं शॉट। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरीके से टिल्टिंग शॉट लेते हैं, किस तरीके से आप मूविंग शॉट लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक बहुत ही अच्छा लोकेशन है, यहाँ पे आप आ जाइए। यहाँ पे जैसे ही आप आएंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये देखिए, आप जब भी आप इस तरीके का लोकेशन देखें तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो पत्ते हैं इनके साथ अगर मैं इस तरीके से एक शॉट लूँगा तो बिल्कुल ये जूम डॉली जैसा शॉट दिखाई देगा। आप वहाँ से शूट कर लें, वहाँ उस उस जोन से। हाँ, तो यहाँ से मैं हेमंत जी को बोलूँगा कि आप यहाँ से चल के जाएंगे, ठीक है, आपको सिंपली चलते हुए जाना है। और मैं कोशिश करूँगा कि मैं अभी जो मेरा गिम्बल है उसको मैं इस तरीके से लेकर के आऊँ, इस तरीके से लेकर के आऊँगा। तो इसके लिए मुझे आ, इसके लिए मुझे यहाँ पे लॉक मोड का यूज़ करना है। लॉक मोड मैं यूज़ करूँगा और फिर यहाँ पे शूट करूँगा। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सिंपल सा एक लोकेशन है, बट इसको अगर आपको कभी इस तरीके का लोकेशन मिले तो बहुत ही अच्छा शॉट इससे निकलता है। मैंने इसको सिंपली लॉक मोड पे रखा हुआ है और अब मैं यहाँ से आप देख सकते हैं इस तरीके से इसको सेट कर लेता हूँ। और हेमंत भाई आप यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आओ, हाँ उस तरफ फेस कर लो। यहाँ से हेमंत सिंपल से चलता हुआ आएगा, लेकिन ये काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई देगा जब मैं इसे इस तरीके से लेकर के आऊँगा। तो यहाँ से मैंने रिकॉर्ड किया हुआ है। अब हेमंत सिंपली चलेंगे, स्टार्ट है। तो इस तरीके से आप अगर ऐसा नीचे लेकर के आते हैं और उसके बाद आप सिंपली ऐसा चलते हैं तो ये जो शॉट है वो बहुत ही बहुत ही बहुत कमाल का दिखाई देता है। इस तरीके से शूट अगर आप करेंगे, यानी आपको ये समझना है कि आपके पास लोकेशन क्या है। अगर लोकेशन को आप समझ जाते हैं देन आपको कभी भी ये प्रॉब्लम नहीं जाएगा कि आपको कैसा शूट करना है। जैसे यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, सिंपल सा ये जो ट्री है, आ जाइए हेमंत भाई, यहाँ से ये ट्री है, यहाँ पे आप इस ट्री के साइड में चले जाइए। तो यहाँ पे जैसे, हाँ आप जाइए, बिल्कुल जाइए, ठीक है, ये इधर इधर अंदर आइए। हाँ, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैं इसमें हाफ कर्व शॉट लेना चाहूँगा, यानी हेमंत जी यहाँ से आते हैं, इस तरीके से हेमंत आएंगे और मैं क्या करूँगा, इस ट्री के साथ हाफ कर्व शॉट लूँगा तो भी बहुत कमाल का इफेक्ट आएगा। तो आपको समझना है और देखना है कि आप क्या अच्छा शूट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अपने कैमरे को सेट कर लेता हूँ और मैं आपको शूट करके दिखाता हूँ। हेमंत भाई आपको आना है, ठीक है, जब मैं बोलूँगा तब आना है आपको। यहाँ से मैंने कैमरे में रिकॉर्डिंग स्टार्ट किया और अब मैं यहाँ से पैन फॉलो मोड ऑन कर लेता हूँ। अभी मैंने जो लॉक मोड ऑन किया था, अब मैं पैन फॉलो मोड ऑन करता हूँ, जैसा भी मैं करूँगा वैसा ये आएगा। तो यहाँ से रेडी है, आइए। तो इस तरीके से देखिए, अब अगर मैं यहाँ पर कैमरे में, कैमरे का मूवमेंट बिल्कुल वही है, कैमरे के मूवमेंट में कोई भी चेंजेस नहीं है, लेकिन सबसे मेन चीज़ क्या है कि आपको जो अदर एलिमेंट्स है आपके पास, जो भी फ्रेम में एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसी को मैं किसी ब्लैंक स्पेस में लेता तो मूविंग उतनी अच्छी दिखाई नहीं देती, लेकिन मैंने सामने क्या रखा, फोरग्राउंड में कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ रखी जिसके साथ वो चीज़ें घूमती हुई प्रॉपर दिखाई देंगी। तो दोस्तों इस तरीके से आपको जब भी गिम्बल के साथ शूट करना है तो अलग-अलग एलिमेंट्स को, जैसे मैंने अभी पत्तों को यूज़ किया, फिर इसको यूज़ किया, इस तरीके से आपको शूट करना है। आई होप आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हम शूट करते हैं। गिम्बल के और भी बहुत कमाल के शॉट्स निकलते हैं आई, आ, लेकिन मैं अभी इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना चाह रहा हूँ। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and comment कर दीजिएगा और याद रखिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा दीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर, अगर आपको प्रॉपर वे पे प्रॉपर वे पे प्री वेडिंग सिनेमेटोग्राफी सीखना है तो school.rajaawasthi.com में और हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन में दोनों में प्री वेडिंग का कोर्स ऐड है। प्री वेडिंग का कोर्स ऐड है, इसमें हमने पूरा डिटेल बताया है कि किस तरीके से आपको चलना है, किस तरीके से आपको शॉट लेने हैं, कैसा सारा चीज़ करना है। तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपको लगता है प्रॉपर वे पे प्री वेडिंग, जिसमें क्या हमने गिम्बल वगैरह सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, बहुत अच्छे से समझाया है, काइंड्स ऑफ शॉट्स समझाया है, सब कुछ समझाया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज का ये वीडियो आपको आई होप ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है तो Raja Awasthi zero zero seven, this is my Instagram I D, इसको फॉलो कर लीजिएगा। Thank you so much and keep watching. Bye bye.